जब से इसराइली सेना ने राफा पार आकरमन किया है तब से ही आईडिएफ के उल्टे दिन शुरू हो गए है। हर एक सेकंड, हर एक मिनिट पर राफा के भीतर हमास के लड़ा के इसराइली फौज को दहला रहे हैं। राफा अभी तक हमास का सबसे बड़ा और मजबूत गड़ बना हुआ है। जहां पर हर रोज आईडिएफ की कबरे खुद रही हैं। जी हां, ये हम नहीं कह रहे हैं। बल्कि राफा से जो वीडियो निकल कर सामने आ रहे हैं। उनमें ये साफ दिख रहा है कि राफा के भीतर हमास कितना ताकतवर हो चुका है। और अब इसी कड़ी में हमास की स्थेन निशाखा अलकासिम ब्रिगेट ने राफा के अल्शबोरा कैम्प में आईडिएफ पर एक बहुत बड़ा हमला किया है। यहाँ पर अलकासिम ने आईडिएफ के मेरकावा टैंक को जमीन में बारूत बिछा कर उड़ा दिया है। और इस हमले की वज़ा से टैंक का चालक दल वहां से भागने लगा। लेकिन उसके बावजूद भी हमास ने उन हमलों को जारी रखा। अलकासिम ने इसका एक वीडिएफ भी जारी किया है जिसमें टैंक पर दूर किसी छट से हमला किया जा रहा है। अलकासिम का दावा है कि इस हमले में आईडिएफ के कई जवान मारे गए हैं या फिर धायल हुए हैं। इसके अलावा पश्चमी रफा के तलल सुल्तान में तकद्दम एक्सिस में अलकासिम ने आईडिएफ के इतन सेन निवाहन पर भी अल्यासीन 105 गोलों से हमला किया है। इस हमले का एक वीडियो भी सामने आया है जिसमें सेन निवाहन पर मोटर गोले फायर होते हुए दिख रहे हैं। इस वीडियो में हमास के कुछ लड़ा के एक लॉंचर से कई राउंड रॉकेट भी फायर करते हुए दिख रहे हैं। वीडियो में दिख रहा है कि लॉंचर को घनी हर्याली के बीच लगाया गया है और आजपास के इलाके को वीडियो में बलर किया हुआ है। आपको बता दे कि अलकासिम ब्रिगेड ने पस्चमी रफा के अल्शावोरा केम्प में आईडियाफ के एक मैविक प्वाटकॉप्टर ड्रोन को भी जब्त किया है हमास ने इसका एक वीडियो भी जारी किया है जिसमें एक लड़ा का ड्रोन पर रिवर्स इंजीनियरिंग करता हुआ दिखाई दे रहा है इस हमले के अलावा अलकासिम ने अलजायतून में आईडियाफ के कमांड और कंट्रोल सेंटर पर भी भारी गोलाबार उद्दागा है अलकासिम का कहना है कि इस हमले में आईडियाफ को तगड़ा नुकसान हुआ है वही हॉलेज सेटिलमेंट में तो अलजावरी सुसाइट ड्रोन इसराइली सहनिको के जमावड पर दाग दिया इसका एक वीडियो भी सामने आया है बड़ी बात यह है कि अलकासिम के इन हमलों के बीच अलकुज ब्रिगेट ने भी गाजा के पास बने कई सेटिलमेंट्स पर रोकेटों का जत्था फायर किया है अलकुज ने बाकायता इसका एक वीडियो भी जारी किया है जिसमें इस हमले की जलक साफ देगी जा सकती है